This video is sponsored by Neeraj Publication. अगर आप इग्नू के स्टूडेंट हो तो आपने नीरज बुक्स के बारे में डेफिनेटली सुना होगा। जून 2022 एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए अगर आपको इग्नू का गाइड बुक चाहिए तो आप लोग नीरज बुक्स के ऑफिशियल वेबसाइट से ऑर्डर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक Special Offer चल रहा है जिसमें आप अगर कोई भी बुक 500 से ज़्यादा का परचेस करते हो तो आपको फ्लैट 50% का डिस्काउंट मिलेगा और उसके लिए आपको नीरज बुक्स की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑर्डर करना होगा। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Chapter wise sample paper, model paper भी प्रोवाइड किया जा रहा है, तो आप लोग इस ऑफर का डेफिनेटली फायदा उठा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक को चेक करें। Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जून 2022 term end exam form fill up करने के बारे में। जून 2022 Term End Exam के लिए EXAM FORM Fill Up कैसे करना है और EXAM FORM Fill Up करने के दौरान कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है। खासकर प्रमोशन वाले स्टूडेंट एकदम वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आपका एक गलती आपका प्रमोशन छिना सकता है। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोग को EXAM FORM Fill Up करने के दौरान ध्यान रखना पड़ता है, उन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि इग्नू के रिलेटेड हर एक ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन मिल पाए और EXAM FORM Fill Up करने के दौरान किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कैसे कॉल करना है ऊपर कार्ड में दिया वीडियो का लिंक चेक करें, उससे आपको समझ में आ जाएगा। नाउ जून 2022 Term End Exam के लिए EXAM FORM Fill Up आप लोग को इस पोर्टल से करना होता है। इस पोर्टल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। EXAM FORM Fill Up करने से पहले जो भी गाइडलाइंस एंड इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसको ध्यान से पढ़ लेना, उसमें कोई भी गलती मत करना। हालांकि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी डिटेल में इस वीडियो में बताया हुआ है, आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं। ऊपर कार्ड में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है, इसे आप लोग को समझ में आ जाएगा कि गाइडलाइंस इंस्ट्रक्शन में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट बात बताई गई है। इस पोर्टल से अब हम लोग डायरेक्ट EXAM FORM Fill Up करने के बारे में जान लेते हैं। ना EXAM FORM Fill Up करने का प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी स्टूडेंट को एक बार फिर से रिमाइंडर देना चाहूंगा जिनको इग्नू की तरफ से प्रमोशन ऑफर किया गया है। देखो, इग्नू की तरफ से अभी तक दो बैच के स्टूडेंट को प्रमोशन ऑफर किया गया है, एक जुलाई 2019 बैच और दूसरा जुलाई 2020 बैच। तो जिस भी स्टूडेंट को जिस ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया है उसका फॉर्म फिलअप नहीं करना है। जुलाई 2020 बैच के स्टूडेंट को फर्स्ट ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया था तो आपको डायरेक्टली सेकंड ईयर का फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। एंड जुलाई 2019 बैच के स्टूडेंट को अलग अलग प्रोग्राम के स्टूडेंट को अलग अलग ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया था, तो मास्टर डिग्री के स्टूडेंट को फर्स्ट ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया था, बीए बीकॉम बीएससी के ओल्ड सिलेबस को सेकंड ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया था, बीए जी बीकॉम जी के स्टूडेंट को फर्स्ट ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया था। उसी तरीके से सेमेस्टर साइकिल के स्टूडेंट को डिफरेंट सेमेस्टर में प्रमोशन ऑफर किया गया था, किसी को सेकंड सेमेस्टर में, किसी को थर्ड सेमेस्टर में, किसी को फोर्थ सेमेस्टर में, ठीक है। तो बस सिंपल सी बात यह है कि जिस ईयर में या जिस सेमेस्टर में आपको प्रमोशन ऑफर किया गया था उसका फॉर्म फिलअप नहीं करना है, ठीक है। तो जुलाई 2020 बैच के स्टूडेंट भी और जुलाई 2019 बैच के स्टूडेंट भी EXAM FORM Fill Up करने के टाइम पे सब्जेक्ट सिलेक्ट जब करोगे आप लोग तब उस वक्त इस चीज का ध्यान रखना, क्योंकि कोई भी I mean student अगर जिस ईयर में प्रमोशन ऑफर किया गया है उसका फॉर्म फिलअप कर देता है और उसका एग्जाम में अपेयर हो जाता है तो फिर उसका प्रमोशन छिना जाएगा। तो इवन अगर कोई भी स्टूडेंट गलती से EXAM FORM Fill Up कर भी दिए हो प्रमोशन वाले पेपर का तो एग्जाम में अपेयर मत होना। उसका वजह यह है कि देखो जो प्रमोशन का स्कीम है ना वो पार्शियल एग्जेम्पशन एप्लीकेबल नहीं है, यानी कि ऐसा नहीं हो सकता कि एक पेपर में आपने अपेयर कर लिया, उसके बाद से सोचोगे कि बाकी अदर पेपर में प्रमोशन का मार्क्स ऐड हो जाएगा, एक पेपर में तो मैंने अपेयर कर लिया तो उससे क्या हो जाता है, ऐसा नहीं है। जो प्रमोशन का नोटिफिकेशन है वहां पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि the exemption scheme is applicable for all the courses of first year, ठीक है, no partial exemption is applicable. So promotion वाले स्टूडेंट को समझ में आ गया। बस सिंपल सी बात यह है कि जिस ईयर में आपको प्रमोशन ऑफर किया गया है उसका फॉर्म फिलअप नहीं करना है। अगर आपने गलती से उसका फॉर्म फिलअप कर भी दिया है तो फिर उसमें अपेयर नहीं होना है, एग्जाम उसका नहीं देना है, प्रमोशन वाले पेपर का एग्जाम नहीं देना है, तब भी आपका प्रमोशन बचा रहेगा। बस क्राइटेरिया फुलफिल करोगे आपका प्रमोशन का मार्क्स ऐड हो जाएगा। क्लियर हुआ ना? अब हम लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का प्रोसेस के ऊपर बात कर लेते हैं, उसके बाद से बाकी जो जो चीज आएगी मैं एग्जाम फॉर्म फिलअप का प्रोसेस के दौरान ही सारा चीज बताऊंगा, ठीक है ना। तो इस पोर्टल पे आओगे, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसके बाद से स्क्रॉल डाउन करोगे, नीचे आओगे, डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद से proceed to fill online exam form इसके ऊपर क्लिक करोगे, उसके बाद से इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ पे आपको अपना रिस्पेक्टिव जो प्रोग्राम कोड है वो टाइप करना होगा, अपना एनरोलमेंट नंबर पुट करना होगा, उसके बाद से रीजन सेलेक्ट करना होगा कि किस रीजन के अंदर में आप एग्जाम देना चाहते हो। याद रखिएगा कि यहाँ पे आपका रीजनल सेंटर नहीं पूछा गया है, यहाँ पे ये पूछा गया है कि आप किस रीजन के अंदर में एग्जाम देना चाहते हो। सपोज अगर आपका रीजनल सेंटर पटना है लेकिन आप एग्जाम देना चाहते हो कोलकाता में, तो यहाँ पे कोलकाता सेलेक्ट करोगे। मान लो आपका रीजनल सेंटर मुंबई है लेकिन आप एग्जाम देना चाहते हो बैंगलोर में, तो आप बैंगलोर सेलेक्ट करोगे। सिंपल सी बात यही है कि जहां पे आपको एग्जाम देना है वहीं का रीजन सेलेक्ट करोगे। IGNOU में रूल ये होता है कि इरेस्पेक्टिव ऑफ आपका रीजनल सेंटर कहाँ पे है, आप ऑल ओवर इंडिया में कहीं पे भी एग्जाम दे सकते हो। उसके लिए आपको कुछ अलग से करना नहीं होता है, बस एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के दौरान में जिस सिटी के अंडर में आप एग्जाम देना चाहते हो उसका उसको सिलेक्ट करना होता है और उसके अंडर में जो भी एग्जाम सेंटर है उसी को सिलेक्ट करके फिर एग्जाम फॉर्म फिलअप कर देना होता है, आपका वहीं पे एग्जाम हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको जहां पे एग्जाम देना है उसी का सिटी सिलेक्ट करना है, समझ में आया। तो यहाँ पे आपको अपना प्रोग्राम कोड पुट करना होगा ना। प्रोग्राम कोड पुट करने के टाइम पे एक चीज का या ध्यान रखना, जो हर बार स्टूडेंट गलती करते हैं, हर बार मैं बताता हूँ, फिर से मैं बता रहा हूँ कि जो भी आपका प्रोग्राम कोड होगा उसको एक साथ में लिखना है, मतलब उसमें कोई स्पेस नहीं देना है, कोई कॉमा नहीं देना है, नहीं तो आपका इनवैलिड कोर्स फाउंड शो करेगा। बीएजी लिखना है तो पूरा बीएजी लिखोगे, ऐसा नहीं कि बीए के बाद एक डॉट दोगे फिर ए लिखोगे फिर डॉट दोगे फिर जी लिखोगे, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। एक साथ पूरा लिखना है, कोई कॉमा नहीं, कोई स्पेस नहीं, लगातार लिखना है, ठीक है। अगर किसी को प्रोग्राम कोड नहीं पता है अपना तो सिंपली अपना I card निकालना, I card में ही आपका प्रोग्राम कोड लिखा होता है। नेम ऑफ द प्रोग्राम से पहले, I mean यहाँ पे नेम ऑफ द प्रोग्राम लिखा रहेगा, उससे पहले आपका प्रोग्राम कोड लिखा रहेगा, ठीक है। तो वहां से आपको कोड का पता चल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना प्रोग्राम कोड लिखोगे, एनरोलमेंट नंबर, रीजन सेलेक्ट करोगे, सबमिट करोगे तो आप लोग इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ पे आपको आपका सारा डिटेल रहेगा और सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है अपना एग्जाम सेंटर, कहाँ पे आप एग्जाम देना चाहते हो। तो इस पेज में जो भी रीजन आप सिलेक्ट करोगे, जैसे मान लो आपने यहाँ पे भोपाल सिलेक्ट किया तो नेक्स्ट पेज जब जाओगे तो आपको भोपाल का अंडर में जितने भी एग्जाम सेंटर अवेलेबल है उसका लिस्ट यहाँ पे शो करेगा। उसी तरीके से बाकी अदर जो भी यहाँ पे रीजन सिलेक्ट करोगे उसके अंडर में जो भी एग्जाम सेंटर कोड अवेलेबल है वही यहाँ पे शो करेगा। तो मैं पहले आप लोग को ये रिकमेंड करूंगा कि आप पहले से ही सिलेक्ट कर लो कि कहाँ पे आपको एग्जाम देना है। उसके लिए जो एग्जाम सेंटर का लिस्ट दिया गया है उसके ऊपर क्लिक करना, चेक कर लेना कि कौन कौन सा एग्जाम सेंटर अवेलेबल है और कौन कौन सा एग्जाम सेंटर आपके घर के करीब है।
इस पेज पे आओगे तो यहाँ पे मान लो आपको जहाँ पे एग्जाम देना है, जैसे भोपाल का ही मैं एग्जांपल ले रहा हूँ तो भोपाल का ही सिलेक्ट कर रहा हूँ, उसमें सबमिट करोगे तो भोपाल के अंदर में देखो इतने सारे एग्जाम सेंटर अवेलेबल है। अब इसमें से कहाँ पे आपको एग्जाम देना है वो पहले से ही आप लोग डिसाइड कर लो। अब आप लोग को एड्रेस तो पता नहीं है, इस बार इग्नू ने एड्रेस यहाँ पे मेंशन ही नहीं किया है, हर बार मेंशन किया जाता था लेकिन उसमें बहुत गड़बड़ी हो जाता था, इसलिए उसको हटा दिया गया है। लेकिन बोला गया है कि हॉल टिकट में वो एड्रेस मेंशन होगा, एग्जाम सेंटर का जस्ट सिटी यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। तो वैसे भी आप लोग एग्जाम सेंटर का कोड से भी पता कर सकते हो, जैसे 1516, तो आप गूगल में जस्ट जो भी एग्जाम सेंटर का कोड है वो लिखना और उसके बाद इग्नू स्टडी सेंटर लिखना, तो आपको पता चल जाएगा। जैसे देखो 1516 विक्रम यूनिवर्सिटी, ये है उसका एग्जाम सेंटर का कोड, ठीक है ना। तो उस तरीके से आपको पता चल जाएगा, उससे पता कर लेना कि कौन सा एग्जाम सेंटर आपके घर के करीब है, कहाँ पे आपको देना है। हालांकि सिटी तो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना। तो उसी तरीके से बाकी आप जिस भी रीजन के अंदर में एग्जाम देना चाहते हो उसके अंदर में जितने भी एग्जाम सेंटर अवेलेबल हैं वो यहाँ पे शो करेगा। हालांकि इस बार बहुत कम ही एग्जाम सेंटर अवेलेबल है, तो आप लोग कोशिश करो कि जितना जल्दी हो सके एग्जाम फॉर्म फिलअप कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया है, तो मैं यहाँ पे 1516 इसको सिलेक्ट कर दे रहा हूँ। उसके बाद से आपको ये बताना होगा कि आप अपना एड्रेस चेंज करना चाहते हो या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी एड्रेस लिखा हुआ है आपका जो भी पोर्टल में है, I mean IGNOU में जब एडमिशन लिया था जो आपने एड्रेस दिया होता वो यहाँ पे ऑलरेडी शो करेगा। लेकिन अगर आप एड्रेस चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे यस के ऊपर क्लिक करोगे, उसके बाद से फिर जो भी चेंज करना चाहते हो वो यहाँ पे चेंज कर सकते हो, और अगर नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पे सिंपली नो के ऊपर क्लिक करोगे तो ये पेज हट जाएगा। लेकिन इतना याद रखना कि यहाँ पे जो भी आप एड्रेस चेंज करते हो वो परमानेंटली इग्नू की तरफ से नहीं हटेगा, ये जस्ट एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के दौरान पे आपको एग्जाम सॉरी एड्रेस चेंज करने के लिए बोला गया, क्योंकि इग्नू का जो हॉल टिकट का जो सॉफ्टवेयर है वो इस तरीके से बनाया गया है कि आपको कोशिश किया जाता है कि नियरेस्ट एग्जाम सेंटर अवेलेबल करवाया जाए। अगर मान लो जो आपने एग्जाम सेंटर सिलेक्ट किया हुआ है वो अगर अवेलेबल नहीं है तो नियरेस्ट एग्जाम सेंटर अवेलेबल करवाया जाए, उसी के लिए यहाँ पे एड्रेस चेंज करने के लिए बोला जाता है कि अगर आप चाहते हो तो वो चेंज कर सकते हो। हालांकि जो आप एग्जाम सेंटर यहाँ पे सिलेक्ट करते हो 90% चांसेस यही रहता है कि आपको वही एग्जाम सेंटर मिले अगर आप पहले ही एग्जाम फॉर्म फिलअप कर दो तो। अगर आप लास्ट डेट के बाद एक्स्ट्रा जब Late Fine लगता है उस टाइम पे अगर एग्जाम फॉर्म फिलअप करोगे तो जाहिर सी बात है आपका एग्जाम सेंटर दूर पड़ सकता है या जो आपने सिलेक्ट किया है वो नहीं भी पड़ सकता है। खैर, तो उस हिसाब से आप लोग कर लेना। यहाँ पे हम नो सिलेक्ट करते रहे। उसके बाद से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ पुट करना होगा, उसके बाद से gender, email address, mobile number, और उसके बाद से बताना होगा कि आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो या नहीं हो। अच्छा, एक और बात मैं बता दूं कि यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो आपका इग्नू में मोबाइल नंबर रजिस्टर है या ईमेल एड्रेस रजिस्टर है वही पुट करना होगा। आप जो भी अभी वैलिड ईमेल एड्रेस है आपका करेंटली वो भी पुट कर सकते हो। ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर से ऐसा कुछ खास इशू नहीं होता है, लेकिन आप लोग जो वैलिड ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर होगा वही पुट करना। खैर, तो मैंने यहाँ पे सारा डिटेल फिलअप कर दिया। उसके बाद से पूछा जाएगा कि आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो या नहीं है। पीडब्ल्यूडी मतलब पर्सन विद डिसेबिलिटी, ठीक है। तो अगर आप हो तो यस करना, अगर <clears throat> नहीं हो तो नो सेलेक्ट करना। अगर नो करोगे तो कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा, लेकिन यस करोगे तो एक और यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि whether your disability is such that it cause limitation in writing, मतलब आपको लिखने में भी प्रॉब्लम होता है क्या, ठीक है। तो अगर होता है तो यस करना, अगर नहीं होता है तो नो करना। नो करोगे तो कुछ ऑप्शन नहीं आएगा, लेकिन अगर होता है यस करोगे तो फिर यहाँ पे स्क्राइब का भी इंतजाम किया जाता है, तो मतलब आपके बदले में कोई और लिखेगा एग्जामिनेशन सेंटर पे, जिस तरीके से बाकी अदर एग्जामिनेशन में भी होता है, यूपीएससी में भी ऐसा ही होता है। तो आपके लिए स्क्राइब का इंतजाम किया जाएगा, वो रीजनल सेंटर की तरफ से किया जाएगा। तो अगर आपको लिखने में भी प्रॉब्लम होता है तब यहाँ पे आप यस करोगे, उसके बाद से आपसे पूछा जाएगा कि आपको स्क्राइब की जरूरत है क्या, यानी कि आपके बदले में कोई और लिखे। तो अगर आपको लगता है कि हाँ तो यस करोगे तो यहाँ से एक अलग पॉपअप आ जाएगा, उसमें बताया जाएगा कि आपको रीजनल डायरेक्टर से कांटेक्ट करना पड़ेगा, मेडिकल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा, तब आपके लिए एक स्क्राइब का इंतजाम कर दिया जाएगा। और अगर आप आई मीन लिखने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो सिंपली नो सेलेक्ट कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे हम पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट में नो सेलेक्ट कर दे रहा हूँ। अगर यस करोगे तभी ये सारा ऑप्शन आएगा, नो करोगे तो कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा। ना आधार नंबर दोगे तब भी चलेगा, नहीं दोगे तब भी चलेगा। उसके बाद से आता है the most important part of examination form, that is subject select करना। कौन कौन से पेपर का आप एग्जाम देना चाहते हो वही सब्जेक्ट आपको सिलेक्ट करना है ड्रॉप डाउन लिस्ट में। ना ड्रॉप डाउन लिस्ट में जो सब्जेक्ट आपको शो करते हैं ना उसमें बहुत मिस्टेक होता है, क्योंकि IGNOU की तरफ से जो डेटा मैनेजमेंट सिस्टम है ना वो बहुत खराब है। तो आपको ड्रॉप डाउन लिस्ट में वो सभी सब्जेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं जिसमें आप ऑलरेडी पास हो गए हो लेकिन फिर भी यहाँ पे शो कर रहे हैं। तो ये चीज़ दिमाग में रखना कि ड्रॉप डाउन लिस्ट में जितने पेपर शो कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि सभी का फॉर्म फिलअप करना है, आपको जो जो पेपर का एग्जाम देना है बस उसी का फॉर्म फिलअप करना है। और प्रमोशन वाले स्टूडेंट बस इतना ध्यान रखेंगे कि जिस ईयर में उनको प्रमोशन ऑफर किया गया वो सब्जेक्ट को सिलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि ड्रॉप डाउन लिस्ट में से I mean drop down list में सभी पेपर शो करेंगे, जिसमें आपको प्रमोशन दिया गया है वो भी पेपर शो करेंगे, जिसमें प्रमोशन नहीं दिया गया वो भी पेपर शो करेंगे। तो बस जो भी पेपर में प्रमोशन दिया गया है उसको आपको सिलेक्ट नहीं करना है। और जो पेपर में आपको बैक लगा है, जो भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने ऑलरेडी एग्जाम दिया हुआ है, किसी पेपर में बैक लगा हुआ है, तो वो बैक के पेपर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि बैक के लिए कोई अलग सा फॉर्म फिलअप नहीं होता है, सबका यहीं से फिलअप होता है, ठीक है। तो बस सिंपल सी बात यही है कि जो जो पेपर का आपको एग्जाम देना है वही सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आप गलती मत करना, ठीक है, सब्जेक्ट सिलेक्ट करने में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, जो भी पेपर का आपको एग्जाम देना है उतना आप सिलेक्ट करना। सिलेक्ट करने के बाद से यहाँ पे पूछा जाएगा कि इन सभी पेपर जो आपने सिलेक्ट किया है उसका असाइनमेंट सबमिट हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट यस रहता है, नो का ऑप्शन रहता ही नहीं है, तो आप लोग सिंपली उसके बाद से सबमिट कर सकते हो। और अगर मान लो आपका असाइनमेंट सबमिट नहीं भी हुआ है तब भी आप एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हो, बस आपका ग्रेड कार्ड नॉट कंप्लीटेड रहता है और बाद में जब असाइनमेंट आप सबमिट कर दोगे उसका मार्क्स ऐड हो जाएगा, तो फिर ग्रेड कार्ड में कंप्लीटेड शो होने लगेगा। अभी आप विदाउट असाइनमेंट सबमिट किए हुए भी एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हो और एग्जाम दे सकते हो। तो इस तरीके से हमने सब्जेक्ट सिलेक्ट कर दिया, उसके बाद से हम लोग सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद से नेक्स्ट पेज पे आ जाएगा। ना इस पेज पे आपको फिर से रीचेक करना होगा कि आपने जो भी डिटेल फिलअप किया वो सब कुछ सही किया है या नहीं, यानी कि आपका एग्जाम सेंटर कोड, आपका Address, mobile number, email address और सबसे इंपॉर्टेंट कौन कौन सा पेपर का आप एग्जाम देना चाहते हो वो आपने सही से सिलेक्ट किया है नहीं, वो चीज़ यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे आपको फी पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं जो आप लोग को ध्यान रखने की जरूरत है। जो भी स्टूडेंट को प्रमोशन ऑफर किया गया था उन वो लोग एक बार चेक कर लेंगे कि उनका फीस एडजस्ट किया गया है या नहीं किया गया है, क्योंकि, अ, प्रमोशन वाले स्टूडेंट का कुछ स्टूडेंट का फीस एडजस्ट किया गया, कुछ स्टूडेंट का फीस एडजस्ट नहीं शो कर रहा है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट का फीस एडजस्ट किया गया है तो वो यहाँ पे ऑलरेडी शो करेगा कि इतना फीस उनका एडजस्ट कर दिया गया है, तो वो लोग जस्ट सबमिट करेंगे तो उसके बाद से सबमिट हो जाएगा। और जो भी स्टूडेंट का फीस एडजस्ट नहीं हुआ है तो उनको डायरेक्टली फी पेमेंट करने का ऑप्शन आएगा। तो ये आप लोग चेक कर लेना। जो भी स्टूडेंट का फीस एडजस्ट किया हुआ रहेगा तो जितना एडजस्ट किया हुआ रहेगा वो यहाँ पे शो करेगा, जितना पे करना होगा वहाँ पे यहाँ पे बताया रहेगा। अगर आपको कुछ भी पे नहीं करना है तो यहाँ पे नील शो करेगा, अगर कुछ पे करना है तो यहाँ पे, अ, फी, अ, लिखा रहेगा, ठीक है ना। और बाकी अदर जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका कोई भी फीस एडजस्टमेंट नहीं हुआ है तो उनको डायरेक्टली फी पेमेंट करने का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इनका कोई भी फी एडजस्ट नहीं किया गया तो उनको डायरेक्ट फी पेमेंट करने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे सारा कुछ चेक करने के बाद से फिर पे नाउ के ऊपर क्लिक करोगे, नेक्स्ट पेज पे आ जाओगे, फिर यहाँ पे मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करोगे, उसके बाद से पेमेंट पोर्टल पे आ जाओगे। उसके बाद से आपको जिस भी मोड से पेमेंट करना है, debit card, credit card, net banking, UPI, जिस भी मोड से पेमेंट करना है आप पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपके, अ, स्क्रीन के ऊपर पॉपअप आएगा, your control number for June 2022 exam is this. ये पेज आ गया, that means कि आपका एग्जाम फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। उसके बाद से आप अपना एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड कर सकते हो। उसके लिए एग्जाम फॉर्म के पोर्टल में फिर से आना पड़ेगा। उसके बाद से check for status if already register, इसके ऊपर क्लिक करोगे, इस पेज पे आ जाओगे। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर, अपना डेट ऑफ बर्थ पुट करोगे, सबमिट करोगे तो आपका एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड हो जाएगा। अदरवाइज एक और काम ये भी कर सकते हो आप लोग कि एग्जाम फॉर्म के पोर्टल पे आ सकते हो। उसके बाद से फिर से डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करोगे, proceed to fill online exam form के ऊपर क्लिक करोगे और आप अपना इनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम कोड और, अ, I mean reason select करके सबमिट करोगे तो ऑलरेडी यहाँ पे पोर्टल में ही इस तरीके से शो कर देगा ऑलरेडी रजिस्टर, और कंट्रोल नंबर के ऊपर क्लिक करोगे तो फिर से आप अपना एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड कर सकते हो। तो इस तरीके से जो भी स्टूडेंट जून 2022 Term End Exam देने वाले हैं, देना चाहते हैं, वो अपना अपना एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सो ये सब थे इस वीडियो में जून 2022 Term End Exam के लिए एग्जाम फॉर्म फिलअप कैसे करना है और कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में आप लोग को इस वीडियो में डिटेल में बता रहा था। जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोग जल्द से जल्द एग्जाम फॉर्म फिलअप कर देना। 1 जून से 25 जून तक लास्ट डेट है, उसके बाद से फिलअप करोगे तो ग्यारह सौ रुपये का Late Fine लगेगा। तो ये गलती आप लोग मत करना और एग्जाम फॉर्म फिलअप कर देना। नहीं समझ में आया तो वीडियो को रिवाइंड करके देख लेना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो ये सब था इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं अवेलेबल हूँ, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। और अगर आप AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.